हेलो फैमली कैसे हैं आप सब आप सभी के स्वागत हैं हमारे यूट्यूब के पूनम रॉफ के चैनल पे तुदर गुड मॉर्निंग फैमली सुबह हो गया शुबह के बज रहे हैं नौ अभी नहीं बजे हैं और आज 10 बन पात की हां तो आज भी नहा लिया है आज मैं भी नह है और नहा कि सुबह मैं पराठा और रात का सब्जी था स्वेविं का बनाए थी तो पराठा सेख दी हूं सब लोग नास्ता कर लिये हैं ममी उधर कर रहे हैं यह बच्चे लोग तो जानते हैं आप लोग की सब्जी खाते नहीं है तो सब्जी नहीं खाए लोग चाय हाज जोड़के विनम निवेदन है कि जैसे आप लोगों ने मुझे उस चैनल पर प्यार दिया था पुराने चैनल पर ऐसे हमारे इस चैनल पर मुझे प्यार दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करिए और मैं ननत के घर से आ गई हूँ शसुराल आने के बाद मैं टिकट के लिए बहुत परसान हूँ क्योंकि इन लोग के एडमिसें के बहुत लेट हो रहा है अब आज देखो भगवान से दुआ करो कि मेरे फटा फट टिकट आगर से आज कलका मिल जाए तो हम लोग भी निकल जाए क्योंकि पढ़ाई से ज़्यादा इ इंपॉर्टेंट देते हैं लेकिन आप लोग लगता है कि मैं नहीं देती हूँ वह तो समय बताएगा तो आप लोग भूरे रही है मैं आस्ता करके आप सब से मिलती हूँ तो फैमली इधर देखे हैं साम हो गया साम के क्या चार साले चार graves रहे हैं बहुत घंगर बारी सो ρह है और हमारे डुम में देखे बाड बार आगया है आले काच रहा है पुरा पानी देखaldo लौग पानी हो गया है मा जाडू दसका कह रही हूँ आप कर लिकाचल ल sieht अर ओर इधर देखिए आरिया बाने नहीं है और इसे अरकाए है इधर देखिए इसलिए बाहर ऐसे रारूपी पैक था बहुत बेकार एक दम हो गया है रूम में पुरा पानी पानी चले अब इसके लिए परसान हो जाए कफेंडरी रूम साब करके आई मैं पूरा मेरा कप्रा भीघ गया था कप्रा था दोने के लिए मैं यहां बारिष पानी से अरिया का कप्राओ दूर लए हूं और राशं में कप्राओ भीक न ऐसको नहीं अच्छा लगता है मुझे को ज़्यास लगता है तो मैं सोच रही थी कि फटा-फट कप्ड़ा धो के फिर उसके बाद मैं नहालू अब बारिज धीरे धीरे हो रहा है मैं कप्ड़ा दोल लए हूँ आप लोग को भी बारिज में अच्छा लगता है भीगना तो फैमली बारिज देखिये खतम हो गई है बारिज हो रहा था सुबसे यह आदा बारिज के पानी से ही कप्ड़ा दोल लेती हूँ और नल के पानी से एक बल्टी मांगके फरिया लेती हूँ लेकिन बारिष के पानी से कपड़ा क्लीन होता है तो हमने कपड़ा दूर के फिर उसके बरतन वगयर माज दी हूं पुरा भीग गए थी मेरे रूम में भी बैडरूम में काफी बहुचारी आ रहा था बाहर से तो पानी भीग गया अरे स्वरी पुरा रूम में पानी आ गया बारिष में बहुत दिक्कत यहां होती है और लाइट काव में बहुत प्राबलम रहता है इतना दिक्कत चहना पड़ता है सब को चहना पड़ता है मुझे नहीं सब को चाहना पड़ता है लेकिन कभी गाओं में सुधार होगा और मैं सोच रही हूँ कि अप लोग कमेंट कर दे थे कि दीपक भाई ने रिशब के बर्डे में गोल्ड का गिप्ट दिया था तो मैं अरे आयंके बर्थडे में क्यों नहीं कुछ दिया तो बा इस बार गई थी अपने ननत के शसुराल बड़े से लिप्रेट करने तो ननत के शसुराल गई थी मैं बुलाती तो वो जरूर आते लेकिन मैंने किसी को बोला ही नहीं इसलिए मैं नहीं बोली आप लोग जानते हैं कि उदर किट्टो का भी तबियत काफी खराब था मम्मी किट्टो सब लोग परसान थे फिर इधर से दिपक भाई भाभी बच्चे लोग को लेके और पापा पा को लेके इधर अखेले घर समालना तो आते तो नस्दीक तो है अगर समय कस्तूरी पूर में मनाती तो जरूर बुलाती लेकिन मैं जौनपूर में गई थी बुलाती तो जरूर आते लेकिन मैं बोली जाने तो परसान है क्या जरूरत है आपस में हम लोग मना लेंगे तो आर्यां के बर्थरे में इसलिए मैंने अपने मैंके वाले को नही बोला मैं और मेरा कोई वो नहीं था कि हम यहां आएंगे जाएंगे जोन पूर ही मनाने हम सुचे थे कि आरियंग का बर्थडे है नार्मल तरिक्ये से चलेंगे सांती से बस मातारानी का दर्संग करवाएंगे उसको बहुत दिन से जब से मेरी साधी हुई है 16 साल मेरी साधी को हो गए मैं अपने नानत के घर पे कभी गई नहीं कितनी बार बुलाएं जब आरियंग के पापा थे तब पर भी जब मुंबई से आते थे तो बोलते थे काफी दूर है इसके वज़े से नहीं ले जाते थे आरियंगी छोटा था तो काफी उचलता था तो ब अप्सन था और टिकट का भी प्राप्रम था इसके लिए मैं नहीं गई जा रहे थी नहीं के सब कैंसिल कर दी तो बड़े वाले दिन आरों ने बहुत ज़्यादा जिद किया कि नहीं आर्तिवा क्यां चलो मम्मी चलो हम कहीं नहीं जाएंगे तो आरों के जित की वज़े से मैं अपनी ननत के हां गई और उसकी जित की वज़े से आर्यान को मातारानी का दर्शन भी हो गया और अच्छे से बड़े भी सेलिब्रेट हो गया और आर्यान भी बहुत खूस हुआ कि बोला है कि फर्स टाइम मेरा बड़े ऐसा हुआ मतलब कि उसके जानकारी में जब उस आर्यान के इनवर्सरी आती थी तो उस दिन हम लोग कभी केक नहीं करते थे हम लोग बाहर जाते थे खापी के आ जाते थे और आर्यान के बड़े के दिन सब को बुलाते थे भर पे ठाना भी खिराते थे पचासार लोग उनके प्रेंड लोग रहते थे अपना आते थे सब क कुछ करते थे तो अभी मैं कुछ ने करती हूं इस बार के आरियन के बड़े से बहुत ज्यादा आरियम खुश हुआ और उसको सब से अच्छा लगा कि अब मेरी बुआ के घर पर ले जाके अम्मी सेलिब्रेट की हैं अरियन का बड़े का खर्चा किस ने किया और कौन किया तो वो मेरे नेक्ट ब्लॉग में आएगा तो मैं अपना वीडियो यह पेश हमाद करती हूं वीडियो पसंद आये तो वीडियो को ल झाल